नमस्कार, आप देख रहे हैं देश का सवाल, आपके साथ मैं हूं शुभ्रा सुमन। तालिबानी राज की वापसी के साथ ही अफगानिस्तान में कोहराम मचा हुआ है। हर तरफ अफरा तफरी का माहौल है और लोग तालिबानियों के खौफ से देश छोड़कर जा रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच दुनिया के तीन मुल्कों को कोई लेना देना नहीं है। वो खुश हो रहे हैं, जश्न मना रहे हैं तालिबान की जीत का, अपनी कूटनीतिक विजय का। इसमें सबसे आगे पाकिस्तान है, जो खुलेआम तालिबान के समर्थन में आ खड़ा हुआ है। हालांकि अफगान सेना से संघर्ष के वक्त भी पाकिस्तानी सेना खुले तौर पर तालिबान के कंधे से कंधा मिलाकर चलती दिखी, लेकिन अब तो पाकिस्तान पीएम इमरान खान तालिबान की शान में कसीदे पढ़ रहे हैं। वहीं चीन भी तालिबान के कब्जे को अपनी कूटनीतिक जीत के तौर पर देख रहा है। चीन ने तो तालिबान के साथ दोस्ताना संबंध बनाने तक की बात कह दी है। इसी कड़ी में रूस सबसे शातिर खिलाड़ी साबित हुआ है। रूस के तालिबान को लेकर दिए गए बयान चौंकाने वाले हैं। रूस का कहना है कि अफगानिस्तान में अब हालात गनी शासन से बेहतर हैं और अब स्थिति पहले से कहीं ज्यादा सुरक्षित है। क्या इन बयानों की सच्चाई और अपने कौन से गुप्त एजेंडे को लेकर तीन मुल्कों की ये तिकड़ी खुश है, इसको लेकर हम चर्चा करेंगे अपने मेहमानों के साथ। लेकिन उससे पहले आपको पाकिस्तान के पीएम इमरान खान का तालिबान के समर्थन में, उस सोच के समर्थन में दिया हुआ बयान सुनवाते हैं।
हैं तो ये याद रखें, असल गुलामी से ज्यादा बुरी ज़हनी गुलामी है। ज़हनी गुलामी की जंजीरें तोड़ना ज्यादा मुश्किल होता है। जो अभी अफ़गानिस्तान में गुलामी की जंजीरें तो तोड़ दी उन्होंने, लेकिन जो ज़हनी गुलामी की जंजीरें वो नहीं टूटती।
और वहीं मुश्किल वक्त में अफगानिस्तान का साथ छोड़ चले अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अफगानिस्तान में हार का ठीकरा गनी सरकार पर फोड़ा है।
And fled the country. The Afghan military collapsed, sometime without trying to fight. If anything, the developments of the past week reinforced that ending U.S. military involvement in Afghanistan now was the right decision. American troops cannot and should not be fighting in a war and dying in a war that Afghan forces are not willing to fight for themselves. We spent over a trillion dollars. We trained and equipped an Afghan military force with some 300,000 strong.
Incredibly well equipped. A force larger in size than the militaries of many of our NATO allies. We gave them every tool they could need. We paid their salaries, provided for the maintenance of their air force, something the Taliban doesn't have. Taliban does not have an air force. We provided close air support. We gave them every chance to determine their own future.
तालिबान के तीन दोस्त कौन-कौन से हैं जो कि तालिबान के समर्थन में उतर आए हैं और क्या कहा है किस मुल्क ने, ये आपको हम बताते हैं। उनके बयानों से आप पूरा रवैया समझ सकते हैं। अफगानिस्तान में गुलामी की जंजीरें तोड़ी जा रही हैं, ये पाकिस्तान के पीएम इमरान खान ने कहा है। चीन ने क्या कहा है? तालिबान के साथ हम दोस्ताना संबंध बनाना चाहते हैं। चीन भी कूटनीतिक जीत के तौर पर तालिबान की जीत को देख रहा है। तालिबान शासन में स्थिति गनी सरकार से बेहतर है, ये रूस ने कहा है। रूस वही मुल्क है जो 40 साल पहले मुजाहिदीनों के आमने सामने था। इसके साथ ही अफगानिस्तान में 24 घंटे में गनी सरकार से ज्यादा सुरक्षित हुआ है, ये रूस ने कहा है। रूस सबसे बड़ा खिलाड़ी, शातिर खिलाड़ी साबित हुआ है। इन सब के बीच एक बड़ी खबर आपको बताते हैं। हिंडन एयरबेस पहुंचा सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर। जी हां, अफगानिस्तान से भारतीयों को वापस लाया गया है। सुबह जामनगर लौटे थे 148 भारतीय। तो अफगानिस्तान वो देश जो तालिबान के कब्जे में है, वहां पर फंसे हुए भारतीयों को निकालकर स्वदेश वापसी लगातार कराई जा रही है। और इसी सिलसिले में C seventeen Globemaster Hindon airbase पहुंचा। 148 भारतीय अपने देश लौट चुके हैं।